Hello everyone, welcome to Reena Vyas channel. बहुत सारे मेरे पास कमेंट आए थे, मुझे पूछा गया था कि मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से हूँ, आपके बारे में कुछ बताइए। सिर्फ मैं अपने बारे में बताऊँ ऐसा वीडियो तो मैं नहीं बना सकती हूँ। यहाँ पे ज़रूर आपको यूज़फुल टिप्स मिलेंगे, मिलेंगे और मिलेंगे, क्योंकि हमारा ये ब्यूटी चैनल है तो ऐसा नहीं हो सकता है कि किसी भी चीज़ में हम ब्यूटी को नहीं डालें या हमारे स्किन के लिए कोई वीडियो हम नहीं बनाएं। तो इसमें मैं आपको ये भी बताने वाली हूँ, छोटा सा नेचुरल पैक बताने वाली हूँ जिसको आप रेगुलर यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि मैं कौन हूँ। तो मैं बेसिकली गुजरात से हूँ। जी हाँ, मैं बेसिकली अहमदाबाद से हूँ। हम लोग गुजराती हैं, मैं मतलब गुजराती हूँ। हांडवो, ढोकला, फाफड़ा, खाखरा खाने वाले हम लोग हैं और डांडिया गरबा खेलने वाले हम लोग हैं। गरबे हमको बहुत ज़्यादा पसंद है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करते होंगे तो आपने देखा होगा मैंने नवरात्रि में रील्स बनाई थी गरबे खेलते हुए, क्योंकि मैं गुजरात इस बार नहीं जा पाई थी, यहीं पे थी मैं, मेरे घर पे थी, इसलिए मुझे गरबे बहुत ज़्यादा याद आ रहे थे, मैंने उनको बहुत ज़्यादा मिस किया था। तो फ्रेंड्स, मैं शॉर्ट में अपना यहाँ पे इंट्रोडक्शन देती हूँ। मैं बेसिकली अहमदाबाद की हूँ, गुजराती हूँ और मेरी जो शादी है वो एमपी में हुई है। मेरी शादी को कम से कम 16 साल हो चुके हैं। मेरी एक प्यारी सी डॉटर भी है। अपने बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो मैं जब छोटी थी तो मैंने बचपन से बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया है, क्योंकि मेरे मदर फादर की फाइनेंशियल कंडीशन इतनी अच्छी नहीं थी। मैं शुरू से, मतलब मैं जब फिफ्थ स्टैंडर्ड में थी तब से मैं कुछ ना कुछ कर रही थी अर्निंग पर्पस से। मैंने अपना पूरा एजुकेशन डांस सिखा के, मैं डांस बहुत अच्छा करती थी, तो अपना एजुकेशन पूरा मैंने डांस क्लासेस लेके, ट्यूशन पढ़ा के, ऐसे करके अपने मम्मी पापा की मैंने बहुत हेल्प की। फिर मेरी जब शादी हुई तो अ, मेरे मेरे हस्बैंड ने मुझे बोल दिया था कि जॉब नहीं करना है, तो मैंने उस वक्त जॉब छोड़ दिया था और फिर मैं जॉब कर भी नहीं पाई थी क्योंकि मेरी डॉटर थी, छोटी थी, तो मुझे उसको संभालना था, तो मैं जॉब नहीं कर पाई थी। लेकिन कहीं ना कहीं मेरे मन में ऐसा था कि मैं घर में नहीं बैठ सकती। जब पहले मुझे करना पड़ता था काम शादी के पहले, तब मुझे ऐसा लगता था कि ये मेरी कंडीशन ख़राब है या हम लोग फाइनेंशियली इतने स्ट्रांग नहीं हैं, इसलिए हेल्प पर्पस से मुझे ये चीज़ करनी पड़ रही है। लेकिन जब शादी के बाद मुझे घर पे बैठने का मौका मिला तो मुझे बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगा। मुझे ऐसा लगा नहीं, कुछ ना कुछ करना चाहिए। मतलब मैं अपना जो पूरा टाइम है, मेरा जो टैलेंट है, मेरी जो पढ़ाई है, मेरा जो नॉलेज है, उस सबको मैं घर में बैठ के नहीं निकाल सकती हूँ, मुझे कुछ ना कुछ करना है। तो फिर मैंने अपने हस्बैंड को कन्विंस किया, मेरे हस्बैंड कन्विंस भी हो गए और जिस दिन मेरी डॉटर का स्कूल में मैंने एडमिशन करवाया, ढाई साल की थी वो, जिस दिन उसका एडमिशन करवाया उसी दिन से मैंने स्कूल में जॉब करना स्टार्ट कर दिया। स्कूल में जॉब करते करते मुझे ऐसा लगा कि बीएड बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर इस फील्ड में प्रोग्रेस करना है तो। तो मैंने बीएड की डिग्री भी ले ली, मैंने बीएड भी कर लिया और उसके बाद में फिर मेरा इंक्रीमेंट भी हुआ, स्कूल में मैं इंचार्ज भी बन गई और मैंने कम से कम नाइन इयर्स तक स्कूल में जॉब किया। लेकिन मेरे मन में कहीं ना कहीं ये चीज़ थी, कहीं ना कहीं मेरे मन में ये इच्छा थी कि मुझे ब्यूटी फील्ड में जाना है। मुझे बचपन से इन सब चीज़ों का बहुत ज़्यादा शौक़ था। अगर किसी को तैयार करना है तो मुझे बहुत अच्छा लगता था, किसी के हेयर स्टाइल बनाना हो, ये सारी चीज़ों में मुझे इंटरेस्ट भी बहुत था। मैं खुद के लिए भी करती थी और मैं दूसरों के लिए भी करती थी, अपने खुद के ही आइडियाज़ से करती थी। तो बचपन से मेरा इस फील्ड के अंदर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था। मैं मैंने जॉब की जॉब की, मुझे उसमें भी बहुत सीखने को मिला, मेरी अर्निंग भी बहुत अच्छी होती थी, मुझे सीखने को भी बहुत अच्छा मिला। मैंने बिज़नेस, एक तरह से मैं कहूँ कि बिज़नेस किस तरह से करना है ये मैंने स्कूल से ही सीखा है, स्कूल के मैनेजमेंट से ही सीखा है। जिस तरह से हम वहाँ पेरेंट्स को हैंडल करते हैं उसी तरह से मैं यहाँ पे कस्टमर को हैंडल करती हूँ। मैं फ़िलहाल beautician हूँ। स्कूल का जॉब मैं कर रही थी, लेकिन कहीं ना कहीं एक इच्छा दबी हुई थी कि मैं मुझे ब्यूटी फील्ड में जाना है, ब्यूटी फील्ड में जाना है। तो अ, मैंने मेरे हस्बैंड से बात की कि मेरी ये इच्छा है। और जब मैं टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ती थी तब मैंने ब्यूटी पार्लर का पूरा कोर्स सीखा हुआ था। मुझे ब्यूटी फील्ड में इंटरेस्ट था, इसलिए मैंने पहले ये कोर्स सीखा था, लेकिन इसमें इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए मैं कभी इसमें जा नहीं पाई, अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट नहीं कर पाई। लेकिन नाइन इयर्स की जॉब के बाद में मुझे ऐसा लगा कि मुझे जो मेरी इच्छा है, जो मेरा टैलेंट है, जो मुझे पसंद है, मुझे वो काम एक बार करना है। मैंने ये बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि मैं इसमें सक्सेस होंगी या नहीं होंगी या इसको जमाने में टाइम लगेगा। बहुत सारी चीज़ें हम सोचते हैं ना यार, बिज़नेस स्टार्ट किया तो अर्निंग कब स्टार्ट होगी, एकदम से बिज़नेस थोड़ी ना जमता है, एकदम से पैसा थोड़ी ना मिलता है। जॉब में तो फटाफट पैसा मिल जाता है, महीना हुआ और आपके पास सैलरी आ जाती, ये सारी चीज़ें होती है। लेकिन मैंने कुछ भी नहीं सोचा, मैंने सिर्फ एक ही चीज़ सोची कि यार रीना, वो काम करना है जो दिल में दबा हुआ पड़ा है और जिसकी इच्छा अंदर दबी हुई पड़ी है। मतलब जब मैं ऊपर जाऊं, भगवान के घर जाऊं, तो मैं इस इच्छा को साथ में लेके नहीं जाना चाहती थी। और यही चीज़ मैंने अपने हस्बैंड को बोली।
जॉब छोड़ना मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल था क्योंकि मुझे फाइनेंशियली बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं थी, पर फिर भी जब आप जॉब करते हैं ना तो आपके अकाउंट में हर महीने सैलरी आ जाती है। वो जो पैसा होता है वो कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करता है और पैसा जो होता है ना उसमें बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन होता है, मतलब आपको हैबिट हो जाती है कि आपकी इतनी इनकम हर महीने हो रही, चाहे आप उसको खर्च करो नहीं करो, सेविंग करो, कुछ भी करो, लेकिन वो एक जैसे सैलरी आती है ना, एक मैंने सभी के यहाँ पे देखा है, मेरे मेरे साथ जितनी भी टीचर्स थी, जिस दिन सैलरी आती थी उनके चेहरे पे एक नई चमक आ जाती थी। तो वो चीज़ मेरे अंदर भी थी। मुझे भी कहीं ना कहीं लगा कि मैं जॉब छोड़ दूँगी तो मेरी सैलरी बंद हो जाएगी, मुझे बिज़नेस को जमाना पड़ेगा, लेकिन मुझे सब कुछ ईजी लगा। ईजी इसलिए लगा कि जब मैं छोटी थी ना तो मैं बचपन से एक ही चीज़ मैंने सुनी है मेरे पापा से। मैं अपने पापा को बहुत ज़्यादा मानती हूँ, आज वो मेरे साथ नहीं है, फिर भी नहीं होकर के भी वो मेरे साथ में है, वो मेरे गुरु है। I am so sorry guys, so sorry, मैं थोड़ी सी इमोशनल हो गई थी पापा को लेकर के। तो उन्होंने मुझे शुरू से यही चीज़ सिखाई है, क्या चाहिए, जो चाहिए वो मिलेगा और जो चाहिए वो हासिल करने की ताकत तुम्हारे अंदर है। हम सभी के अंदर जो चाहिए उसको हासिल करने की ताकत है, बस उसके लिए आपको थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ेगा, आपको ठानना पड़ेगा, जो आपको चाहिए उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। फेलियर बहुत आएंगे, डीमोटिवेट करने वाले लोग भी बहुत मिलेंगे। ये सारा एक वो रहता है ना, जैसे अपन रास्ते में जाते हैं तो कहीं अपने को डस्ट मिलती है, कहीं अपने को धूप मिलती है, कहीं तेज़ बारिश मिलती है, कहीं अपने को ट्रैफिक मिलता है, कहीं अपन बहुत सारे एनिमल्स के बीच में घिर जाते हैं, निकल नहीं पाते। बहुत सारी कठिनाइयाँ रास्ते में आती है जब हम घर से बाहर निकलते हैं, तो फिर भी हम वहाँ तक पहुँच जाते हैं जहाँ हमें पहुँचना होता है, क्योंकि हम घर से सोच के ही निकले हैं कि हमको वहाँ तक जाना है, तो हम वहाँ तक पहुँच जाते हैं। यही सेम चीज़ मैंने बचपन से सीखी है कि मेरे पापा बोलते थे, अगर तुमने ठान लिया कि ये तुमको करना है तो दुनिया की कोई भी ताकत तुम्हें रोक नहीं सकती, क्योंकि तुम्हारे खुद के अंदर शक्ति है। इसी सोच के साथ, यही बिलीव जो मेरा था उसके साथ मैं आगे बढ़ी और मैंने अपना काम स्टार्ट किया। मैंने जॉब छोड़ दिया और जॉब छोड़ने के छः महीने के अंदर मैंने अपना पार्लर स्टार्ट कर दिया। अभी फ़िलहाल मैं एक पार्लर की ऑनर हूँ, ब्यूटी पार्लर चलाती हूँ, जहाँ पे मैं मेकअप, स्किन, हेयर से रिलेटेड वर्क करती हूँ। जब मैं ये सारी चीज़ें सीखने के लिए जाती थी तो सभी जो सिखाते थे हमारे, मेरे जो गुरु थे, उन्होंने मुझे एक ही चीज़ बोली थी कि कभी भी डीमोटिवेट नहीं होना, और जब तुम अपना खुद का काम स्टार्ट करोगी तो तुमको सिर्फ लॉक खोल के अंदर जाना है और फिर वापस लॉक बंद करने के लिए आना है।
तुम्हारे पास कोई भी कस्टमर नहीं आएगा, क्योंकि जब तक कस्टमर को ट्रस्ट नहीं होता है तब तक कस्टमर नहीं आता है। तो ये मत सोचना कि मेरा तो काम नहीं चल रहा। उन्होंने अपनी भी बात बताई थी कि जब मैंने खुद ने पार्लर खोला तो छः महीने तक बस मैं खाली ताला खोल के जाती थी और बाहर निकल के ताला लगा के घर आ जाती थी, मेरे पास एक भी कस्टमर नहीं आया था। उसके बाद धीरे धीरे कस्टमर जुड़े। ये चीज़ मैंने कहीं ना कहीं उन्होंने बोला तो मुझे लगा ठीक है, अच्छी बात है, मतलब अगर कोई नहीं भी आता है तो हमें डीमोटिवेट नहीं होना, आज नहीं तो कल काम जम ही जाएगा, पर एक बार जो आएगा वो वापस नहीं जाना चाहिए। इतनी कैपेसिटी और इतना कॉन्फिडेंस आपके अंदर होना चाहिए, इतना काम आपको आना चाहिए। इस चीज़ को मैंने दिमाग में रखा, लेकिन मेरे साथ कुछ अलग हुआ। जिस दिन मैंने बोर्ड लगाया, बोर्ड मैंने लगाया था कम से कम शाम को साढ़े सात बजे। जिस दिन मैंने बोर्ड लगाया उस दिन मेरा फेशियल का बेड आया था, बाहर से मैंने मंगवाया था, फेशियल का बेड आया था और मैंने उस दिन बोर्ड लगाया। जैसे ही मैं बोर्ड लगवा रही थी और उसी वक्त वो लड़के बोर्ड लगा रहे थे और मेरे पास एक क्लाइंट आई। एक क्लाइंट आई, जब वो ऊपर आए उन्होंने बोला अच्छा यहाँ पे पार्लर खोला है। वो फर्स्ट डे था जिस दिन मैंने बोर्ड लगाया था, मैंने इनोग्रेशन भी नहीं किया था, सिर्फ जो घर में हम पूजा करते हैं वही पूजा की थी, लेकिन सबको बुला के इनोग्रेशन नहीं किया था। वो फर्स्ट डे था जब वो ऊपर आई तो मेरे फेशियल का जो बेड था वो पूरा धूल वाला पड़ा हुआ था, वो क्लीन भी नहीं हुआ था। मैंने उनके सामने उस बेड को क्लीन किया और फिर उनका फेशियल किया। उस कस्टमर को मैं आज तक नहीं भूली हूँ, क्योंकि वो मेरे इस फील्ड की जो मैंने काम स्टार्ट किया उसकी पहली कस्टमर थी और पहले दिन वो आई थी। तब से ये कंटिन्यू रहा, मेरे पास कस्टमर की कभी भी कमी नहीं रही, बराबर मेरे पास कस्टमर आते रहे। फिर जब मैं बैठती थी, मतलब ऐसे एकदम तो आपके पास बहुत सारे कस्टमर्स नहीं आते हैं, तब मैं जब अपने पार्लर में बैठती थी तो बैठे-बैठे मुझे ख्याल आया क्यों ना मैं यूट्यूब पे अपना नॉलेज शेयर करूँ। मुझे इतनी सारी नेचुरल चीज़ें पता है, मैं नेचुरल ट्रीटमेंट भी देती हूँ, तो क्यों ना मैं और लोगों को भी इन चीज़ों से अवेयर करूँ। बहुत सारे लोगों ने, मेरे फ्रेंड सर्कल ने मुझे ये भी बोला कि अगर तू इस तरह का चैनल स्टार्ट करती है, इस तरह की वीडियोस बनाती है, तो तेरे कस्टमर कम हो जाएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं उनको लगेगा कि यार ये सारी चीज़ें तो हमको मिल रही है तो हमको पार्लर जाके बहुत सारे पैसे खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी मैंने इन सारी चीज़ों को इग्नोर किया। मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कोई मेरे पास आए नहीं आए, मुझे ये काम करना अच्छा लगता है पार्लर का, मैंने ये काम स्टार्ट किया। अब मुझे अपने नॉलेज को स्प्रेड करना अच्छा लगता है, मैंने अपने नॉलेज को स्प्रेड करना चालू किया।
और मैं इस तरह से यूट्यूब पे आ गई। इंस्टाग्राम भी मेरी एक क्लाइंट थी, जो मेरी स्टूडेंट भी थी, मेरी क्लाइंट भी थी, उसने मुझे इंस्टाग्राम आईडी बना के दी। मुझे इंस्टाग्राम भी चलाना नहीं आता था गाइस, मैं फेसबुक चलाती थी, मुझे इंस्टाग्राम बिल्कुल नहीं आता था। उन लोगों ने मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे मेरा पेज बनाया और मेरे मेरे दो पेज बनाए उन्होंने, और उन लोगों ने ही मुझे सिखाया इसमें इंस्टाग्राम पे आप बिज़नेस अकाउंट कैसे बना सकते हो और कैसे आप इसमें अपनी पोस्ट डाल के रील्स बना के आगे बढ़ सकते हो। और धीरे धीरे ये काम चलता रहा। आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। मेरे पास, मैं इकोनॉमिक्स में एमए हूँ, मेरे पास बीएड की डिग्री है, उसके अलावा भी बहुत छोटी मोटी डिग्रियाँ मेरे पास है। मैं हॉकी भी खेलती थी, मेरे पास डांस के भी सर्टिफिकेट, इतनी सारी चीज़ें मेरे पास में हैं। लेकिन आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ इसलिए क्योंकि मैं जो चाहती थी वो काम करने को मुझे मिला। देखो, आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो, यहाँ पे मैंने जो ये वीडियो बनाया है उसमें सिर्फ मैं कौन हूँ, कहाँ से आई हूँ, क्या करती हूँ, ये बताना मेरा मोटो नहीं था कि मैं आपको अपने बारे में बताऊँ। मेन चीज़, हर चीज़ से जैसे कहते हैं ना हम लर्निंग ले सकते हैं, तो इसमें भी एक लर्निंग है। मैंने बचपन से बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया, लेकिन कभी हार नहीं मानी। और अभी भी मेरे पास सब कुछ था, शादी के बाद में मेरे पास किसी चीज़ की कमी नहीं थी। उसके बाद भी मैंने मैंने जो चाहा वो मैंने करके दिखाया, मुझे जो चाहिए था वो मैंने किया और आज भी मैं उस चीज़ को कर रही हूँ। आज भी ये चैनल में जितने सब्सक्राइबर मुझे चाहिए वो कंप्लीट हो चुके हैं, जितना वॉच आवर्स मुझे चाहिए वो कंप्लीट हो चुका है। वो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों की वजह से, क्योंकि आप लोगों ने मुझे बहुत ज़्यादा प्यार दिया, इस चैनल को बहुत ज़्यादा प्यार दिया, मेरे काम को सराहा, मेरे काम को बहुत ज़्यादा प्यार दिया, उसी की वजह से आज मैं यूट्यूब पे भी सक्सेस हूँ। और मैंने अपने दो और चैनल खोल दिए हैं, उनके भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। तो ये था मेरी अभी तक की पूरी कहानी। इसके अलावा अगर आप कुछ जानना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, तो आप बिल्कुल मुझे कमेंट में लिख सकते हैं। लेकिन आप अगर कोई चीज़ करना चाहते हैं ना, मैं बहुत सारे लोगों के मुंह से सुनती हूँ, मुझे तो ये करना था पर हुआ ही नहीं। नहीं गाइस, आप अगर कोई चीज़ करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, आपके अंदर वो ताकत है, आपके अंदर वो टैलेंट है, आप वो कर सकते हैं। इसकी कोई भी उम्र नहीं होती है, आगे बढ़ने की, सोचने की या सक्सेस होने की कोई उम्र नहीं होती है। इसलिए अभी भी अगर दिल में कोई दबी हुई इच्छा है तो उसको ज़रूर पूरा कीजिए। तो फ्रेंड्स, ये मेरी पूरी कहानी थी, मैंने जो कुछ भी था अभी तक आपको पूरा मैंने बता दिया है। आज दिल खोल के मैंने आपके साथ बातें की है, आज आपको मैंने सब कुछ बताया है। और कैसा लगा आपको ये सुन के, क्या फील हुआ आपको, या आप मेरी स्टोरी से आपको क्या सीखने को मिला है, या मुझे और क्या करना चाहिए था, क्या आपके कोई सजेशन है मेरे लिए, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताना। और इस चैनल को अब सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, लाइक तो इस वीडियो को ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं हम सभी इस तरह की स्ट्रगल से गुजरते हैं और मैं वुमन एम्पावरमेंट में बहुत ज़्यादा बिलीव करती हूँ। तो अगर मेरे कांटेक्ट में ऐसी कोई लड़की, ऐसी कोई फीमेल आती है जिनकी मैं हेल्प कर सकती हूँ, तो मैं बहुत ज़्यादा मदद करने में इंटरेस्टेड रहती हूँ। चाहे मुझे मेंटली सपोर्ट देना पड़े या चाहे किसी और तरह से सपोर्ट देना पड़े, लेकिन मैं वुमन एम्पावरमेंट में बहुत ज़्यादा बिलीव करती हूँ। तो आप भी बिलीव करते हो तो कमेंट्स में ज़रूर लिख के बताइए। नारी शक्ति जिंदाबाद।
तो फ्रेंड्स, हम बात करते हैं फेस पैक की। जैसा कि मैंने बताया था ब्यूटी से रिलेटेड चैनल है, तो यहाँ पे मैं आपको एक फेस पैक बता रही हूँ। यहाँ पे मैंने एप्पल का पेस्ट लिया है, उसमें हनी डाला है, रॉ मिल्क डाला है। ये पैक आप रेगुलर डेली यूज़ कर सकते हो। एप्पल की जगह आप दूसरे फ्रूट का भी यूज़ कर सकते हो। ये आपकी स्किन को मॉइस्चराइज़ करेगा, क्लीन करेगा और साथ ही साथ में दाग धब्बों को भी दूर करेगा। चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।